Hello friends, Monika's kitchen में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही कम समय में बन जाने वाली crispy aloo palak pakora की रेसिपी लेके आई हूँ। और दोस्तों, ठंडी के मौसम में कोई गर्मा गर्म खाने की चीज़ और वो भी जल्दी से बन जाए तो क्या बात है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं गर्मा गर्म crispy aloo palak pakora की रेसिपी। crispy aloo palak pakora बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल में एक बंच पालक को अच्छी तरह से धो के चॉप कर लिया है। फिर इसमें हम टू medium size के पोटैटो को अच्छी तरह से वॉश करके धो के कद्दूकस करके डाल देंगे। उसके बाद इसमें एक green chilli को अच्छी तरह से चॉप करके डाल देंगे। फिर एक टीस्पून चॉप्ड coriander leaves डाल देंगे। थ्री फोर टीस्पून salt डाल देंगे। फिर वन फोर टीस्पून hing डालेंगे। वन फोर टीस्पून haldi powder डाल देंगे। वन टीस्पून coriander powder डाल देंगे। Half teaspoon red chilli powder डाल देंगे। हाफ टी स्पून जीरा पाउडर डालेंगे। एक इंच के अदरक को ग्रेट करके डाल देंगे। फिर इसके बाद एक टीस्पून तिल डालेंगे। फिर एक टीस्पून डेसिकेटेड coconut डाल देंगे। फिर एक टीस्पून lemon juice डाल देंगे। उसके बाद इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम फोर टेबलस्पून rice flour डालेंगे। rice flour से इसमें कुरकुरापन आएगा। rice flour डालने के बाद अब इसमें हम थ्री टेबलस्पून बेसन डाल देंगे। बेसन डाल के हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम एक टेबलस्पून पानी डाल देंगे। एक टेबलस्पून पानी डालने के बाद इसे एक अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा अच्छे से बैटर बनके रेडी है। अब इसे हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने ऑयल को गरम करने के लिए चढ़ा दिया था। ऑयल गरम हो गया है। अब इसके हम छोटे-छोटे बॉल्स बना के डालेंगे। आप चाहे तो स्पून की सहायता से भी इसमें डाल सकते हैं। अब जितना इस ऑयल में आ जाएगा उतने पकोड़ों को हम इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हैं कि ऑयल में जितना पकोड़ा आ गया है हमने उतना डाल दिया है। अब इसे हम दोनों साइड से फ्राई करेंगे। जैसे ही नीचे साइड से फ्राई हो जाएगा उसे हम पलट देंगे और ऊपर साइड से भी हम फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारा पकोड़ा फ्राई होके रेडी है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से सारे पकोड़ों को फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारा crispy aloo palak pakora बनके रेडी है। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।
और फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि जो भी मैं नया वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा।